And welcome to WISDOM SIMPLIFIED. हमें घर लेना है और घर लेने के लिए काफ़ी लोग Home loan लेते हैं। इस Home loan के कुछ टैक्स बेनिफिट होते हैं, तो चलिए आज हम समझते हैं कि Home loan लेने के क्या-क्या टैक्स बेनिफिट होते हैं। वन बाय वन हम टैक्स बेनिफिट देखेंगे। तो सबसे पहला जो टैक्स बेनिफिट है वो आपको मिलता है SECTION 80C में। आपने Home loan लिया, आप ई एम आई पे करोगे तो ई एम आई में दो कंपोनेंट होता है, एक तो आपका प्रिंसिपल जाता है और सेकेंड इंटरेस्ट जाता है। तो जो प्रिंसिपल कंपोनेंट है उसका डिडक्शन आपको मिलेगा SECTION 80C में, जो भी आप प्रिंसिपल पे करोगे। तो 80C में लिमिट है 1.5 लाख, मीन्स आपको सिर्फ 1.5 लाख तक का ही डिडक्शन मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने 5 लाख का प्रिंसिपल रीपेमेंट कर दिया तो 5 लाख का मिलेगा, नहीं, लिमिट 1.5 लाख है तो सिर्फ 1.5 लाख का ही डिडक्शन मिलेगा। 80C में सिर्फ Home loan के प्रिंसिपल का डिडक्शन नहीं मिलता है, और भी सारी चीज़ों का डिडक्शन मिलता है, जैसे PPF, life insurance policy बहुत लोग लेते हैं, तो NPS, ELSS, equity link saving scheme, तो ये सारी चीज़ों का भी डिडक्शन 80C में मिलता है। तो Home loan का जो प्रिंसिपल रिपेमेंट है ये वन ऑफ देम है, मतलब बहुत सारे कैटेगरी में से एक है। अब Home loan के लिए, सॉरी, घर खरीदने के लिए जो स्टैम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन चार्जेस या फिर कोई भी चार्जेस हम ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड पे करते हैं, उसका भी डिडक्शन आपको SECTION 80C में मिल जाएगा। शर्त यह है कि ये डिडक्शन तभी मिलेगा जब आप एक्चुअल एक्सपेंडिचर करोगे। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात जो दिमाग में रखने लायक है वो ये है कि जो भी आपने घर खरीदा है या कंस्ट्रक्शन करवाया है जिसके लिए आप ये डिडक्शन क्लेम कर रहे हो, उसको आपको 5 साल तक बेचना नहीं है। मीन्स लॉक इन पीरियड है 5 ईयर्स का, आपको उस 5 साल तक उस प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र नहीं करना है, नहीं तो जो भी आपने डिडक्शन क्लेम किया रहेगा वो क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। ये तो SECTION 80C में हमने बात किया प्रिंसिपल कंपोनेंट का। अब ईएमआई में एक और कंपोनेंट होता है जिसको हम बोलते हैं इंटरेस्ट। तो उस इंटरेस्ट कंपोनेंट का भी डिडक्शन मिलता है, वो डिडक्शन आपको Section 24 सब सेक्शन बी में मिलेगा। और इंटरेस्ट डिडक्शन का लिमिट है 2 लाख रुपया। प्रिंसिपल का लिमिट था 1.5 लाख, इंटरेस्ट जो आपको Section 24 बी में मिलेगा उसका लिमिट है 2 लाख रुपए। अब समझिए कि आपने Home loan कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है, घर के कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है, तो जो भी आप इंटरेस्ट उस पर पे करोगे उस इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको मिलना स्टार्ट होगा जब आपका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगा तब। ये था Section 24 सब सेक्शन बी। अब एक नया सेक्शन है, इसकी बात करते हैं, SECTION 80EEA। इस सेक्शन में भी आपको इंटरेस्ट का ही डिडक्शन मिलेगा और इंटरेस्ट का डिडक्शन का लिमिट होगा 1.5 लाख रुपया। लेकिन कुछ कंडीशंस है, तो कंडीशंस क्या है देख लेते हैं। पहला कंडीशन ये, जो भी आप Home loan लोगे वो कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, जैसे कोई बैंक या फिर हाउसिंग फाइनेंस। और लोन लेने का यहाँ पे टाइम बताया गया कि अप्रैल 2019 से मार्च 2022 के बीच में ही ये लोन होना चाहिए। पहला कंडीशन ये। सेकंड कंडीशन ये है कि जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू होगा हाउस का, जो प्रॉपर्टी का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू होगा वो 45 लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और थर्ड कंडीशन ये है कि जो भी, जो भी Home loan ले रहा है वो फर्स्ट टाइम बायर होना चाहिए, मीन्स उनके नाम पे पहले से कोई प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए। तो ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई कर दोगे तो एडिशनल 1.5 लाख का इंटरेस्ट आपको SECTION 80EEA में मिल जाएगा। 24B में तो 2 लाख का लिमिट है और 80EEA में 1.5 लाख का लिमिट और मिल जाएगा। तो इस तरीके से SECTION 80C में 1.5 लाख था, 24B में 2 लाख, 80EEA में 1.5 लाख, तो टोटल 5 लाख रुपए का डिडक्शन क्लेम कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। So thank you, thank you very much for watching.